नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। तो देखिए दोस्तों, आप सभी के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुकी है क्योंकि अक्टूबर 2024 के महीने में बम्पर भर्ती की सूचना जारी हो चुकी है। तो आज के इस वीडियो में हम आप सभी के लिए सरकारी नौकरियों की जानकारी लेकर आए हैं, जिसका नोटिफिकेशन जो है ऑफिशियली जारी हो चुका है। दोस्तों, अगर आप भी एक सरकारी नौकरी पाना चाहते हैं तो आप सभी अभ्यर्थी से निवेदन है, इन भर्तियों के लिए आज ही आवेदन कीजिएगा। आपको हंड्रेड परसेंट एक जो है सरकारी नौकरी मिलने वाली है। तो अलग अलग सरकारी विभाग से ये भर्तियां निकल कर आ चुकी है, जैसा कि railway, SSC, bank, police, army, post office, इन सभी सरकारी विभाग से ये भर्तियों का नोटिफिकेशन जो है जारी किया गया है। ये जो भर्तियां हैं आप सभी को बता दें ऑल इंडिया की भर्ती है। भारत में कहीं भी आप रहते हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं, चाहे किसी भी राज्य में या चाहे किसी भी जिले में। आप सभी महिला पुरुष, मेल फीमेल, लड़के लड़कियां जो हैं आवेदन कर सकते हैं। योग्यता की बात की जाए तो कक्षा आठवीं से लेकर के दसवीं पास, बारहवीं पास और स्नातक ग्रेजुएट पास सभी अभ्यर्थी जो हैं आवेदन कर सकते हैं। सभी के लिए यहाँ पर भर्तियां निकाली गई हैं। तो दोस्तों आवेदन शुरू हो चुके हैं। अगर अभी तक आपने आवेदन नहीं किया है इन भर्तियों के लिए तो आप सभी से निवेदन है आज ही इन भर्तियों के लिए आवेदन जरूर कीजिएगा। कैसे आवेदन करना है सारी जानकारी आपको देने वाले हैं, बस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और हाँ, एक बात आपको बता दें, अगर आप बिना परीक्षा बिना एग्जाम के माध्यम से भी एक Government Job पाना चाहते हैं तो आप जो है इन भर्तियों के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो कैसे आवेदन करना है संपूर्ण जानकारी आपको देंगे, बस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा और जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और आज ही हमारे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि सरकारी नई भर्तियों की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चलिए आपको सीधा हमारी वेबसाइट पर लेके चलते हैं और इन भर्तियों की जानकारी आपको देते हैं step by step. Sarkari today news dot com दोस्तों ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पर आकर के आप जो है नई भर्तियों की जानकारी ले सकते हैं और आवेदन भी कर सकते हैं। चलिए आपको सीधा वेबसाइट पर लेके चलते हैं।
शुरुआत करते हैं सबसे पहले नंबर की भर्ती के साथ, जो कि पोस्ट ऑफिस की नई भर्ती है। अगर आप भी बिना परीक्षा बिना एग्जाम के एक नौकरी पाना चाहते हैं तो पोस्ट ऑफिस की इस भर्ती के लिए आज ही आवेदन कीजिएगा। तो भारतीय डाक विभाग इंडिया पोस्ट ऑफिस के डिपार्टमेंट से आ चुकी है नई भर्ती। अलग अलग पदों पर यह भर्ती निकाली गई है, जिसमें मल्टीटास्किंग स्टाफ एमटीएस के पद हैं, पोस्टमैन के पद हैं, मेल गार्ड के पद हैं, पीएसए के पद हैं और क्लर्क के पद हैं। एक लाख दस हजार पदों पर यह भर्ती निकाली जा रही है, जिसके आवेदन आप सभी से ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। और चयन प्रक्रिया में सिर्फ मेरिट के आधार पर आपका चयन होगा, आपकी कोई भी परीक्षा कोई भी इंटरव्यू नहीं होने वाला है। वहीं सैलरी अठारह हजार से इक्यासी हजार रुपये महीना आपको मिल रही है और उम्र सीमा जो है कम से कम अठारह साल है, अधिकतम पैंतालीस साल है। आईसीयू में छूट भी है। वहीं आवेदन शुल्क जनरल ओबीसी के लिए सौ रुपये है, जिसका पेमेंट आप सभी को ऑनलाइन करना है। बाकी एससी एसटी के लिए बिल्कुल फ्री है, निःशुल्क है। योग्यता की बात की जाए क्वालिफिकेशन की तो कक्षा दसवीं, बारहवीं और स्नातक पास सभी अभ्यर्थी जो हैं इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं और आवेदन जो है पंद्रह सितंबर से लेकर के दस अक्टूबर तक चलेंगे। यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ से आप जो है नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। तो अधिक जानकारी के लिए आप जो है सूचना को ध्यान से पढ़िएगा और अप्लाई कीजिएगा। अब दूसरे नंबर की भर्ती की बात करते हैं दोस्तों, जो कि आंगनवाड़ी सुपरवाइजर की नई भर्ती है। तो महिला एवं बाल विकास मंत्रालय यानी कि डब्ल्यूसीडी की तरफ से आ चुकी है नई भर्तियां, जो कि बम्पर भर्ती है पचास हजार से अधिक पदों पर।
यहाँ पर जो पद जारी किए गए हैं अलग अलग हैं। आंगनबाड़ी सुपरवाइजर के पद हैं जो कि बारहवीं पास और ग्रेजुएट पास के लिए हैं। आंगनबाड़ी वर्कर के पद हैं जो कि केवल दसवीं पास के लिए हैं। आंगनबाड़ी हेल्पर के पद हैं जो कि आठवीं पास के लिए हैं। क्लर्क के पद हैं जो कि बारहवीं पास के लिए हैं। टीचर के पद हैं जो कि बारहवीं और ग्रेजुएट पास के लिए हैं। वहीं सैलरी की बात की जाए तो अठारह हज़ार से लेकर के पैंसठ हज़ार रुपये महीना आपको सैलरी भी मिल रही है, जो कि काफ़ी अच्छी सैलरी है। उम्र सीमा जो है कम से कम अठारह साल है, अधिकतम पैंतालीस साल है और आयु सीमा में छूट है सरकार के नियमानुसार। वहीं दोस्तों बात की जाए आवेदन शुल्क की तो जनरल ओबीसी, एससी, एसटी सभी अभ्यर्थियों के लिए बिल्कुल फ्री है, निःशुल्क है। और यहाँ पर जो योग्यता है कम से कम आठवीं कक्षा पास रखी गई है। अगर आप आठवीं के अलावा दसवीं, बारहवीं या ग्रेजुएट पास भी हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। चयन प्रक्रिया में आपकी कोई भी परीक्षा नहीं होगी, बिना एग्जाम के सीधी भर्ती है, केवल आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे। आवेदन जो है बीस अक्टूबर तक चलेंगे। ये रहा लिंक अप्लाई करने का, यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ से आप जो है नोटिफिकेशन को चेकआउट कर सकते हैं। तो अप्लाई कीजिएगा, अप्लाई करने का लिंक आपको यहाँ पर मिल जाएगा। कुछ सेकंड वेट कीजिएगा, आपके सामने वेबसाइट आ जाएगी और यहाँ आकर के आप भर्ती की पूरी जानकारी ले सकते हैं और आवेदन भी कर सकते हैं। अब बात करते हैं एक और नई भर्ती की, तीसरे नंबर की भर्ती की, जो कि एचडीएफसी बैंक में निकाली गई है। दोस्तों ये जो भर्ती है एचडीएफसी बैंक की भर्ती है, जो कि ऑल इंडिया की भर्ती है, ठीक है। अलग अलग पदों पर भर्तियां निकाली गई है। अगर आप लड़कियां हैं तो अप्लाई कीजिएगा, आप सभी के लिए काफ़ी सारी भर्तियां यहाँ पर देखने को मिल रही है। अलग अलग पद हैं, आप देखते हैं आरपीओ के पद हैं और आउटरीच ऑफिसर ओ के पद हैं, असिस्टेंट के हैं, अकाउंटेंट के हैं, क्लर्क के हैं, एचआर मैनेजर के हैं, ब्रांच सेल्स ऑफिसर के हैं, ब्रांच मैनेजर के हैं, सेल्स ऑफिसर के हैं, ऑफिसर के हैं। छब्बीस हज़ार पाँच सौ से अधिक पदों पर यह भर्ती है, जिसके आवेदन आप सभी से ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। फ्रेशर और एक्सपीरियंस सभी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, केवल इंटरव्यू के थ्रू आपका सिलेक्शन रहेगा। वहीं सैलरी आपको एचडीएफसी बैंक के रूल्स के हिसाब से मिलेगी। ऑल ओवर इंडिया की जॉब लोकेशन है। उम्र सीमा जो है अठारह से लेकर के पचास साल रखी गई है। आयु सीमा में छूट भी है। आवेदन शुल्क जो है जनरल ओबीसी, एससी, एसटी सभी के लिए बिल्कुल फ्री है, तो फ्री में ही आपको आवेदन करना है। योग्यता में कक्षा दसवीं पास, बारहवीं पास और ग्रेजुएट पास सभी अभ्यर्थी जो हैं आवेदन कर सकते हैं। कम से कम जो योग्यता होनी चाहिए वो होनी चाहिए दसवीं पास, ठीक है। वहीं दोस्तों अगर आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर रहे हैं तो कौन-कौन से दस्तावेजों की आपको आवश्यकता पड़ने वाली है, तो यहाँ पर जो दस्तावेज है सबसे पहले आपका रिज्यूमे होना चाहिए, जिसमें आपकी क्वालिफिकेशन होना चाहिए, एक्सपीरियंस, स्किल, अचीवमेंट, जो भी आपकी जानकारी है वो सभी जानकारी जो है आपकी यहाँ पर होनी चाहिए रिज्यूमे में। वहीं एजुकेशन के सर्टिफिकेट, यानी कि अगर आपके पास दसवीं की मार्कशीट है तो वो होनी चाहिए कॉपी उसकी, दसवीं, बारहवीं, ग्रेजुएट, स्नातक, जो भी आपके पास मार्कशीट है, अगर आप आईटीआई पास भी हैं तो उसकी आप सर्टिफिकेट मार्कशीट लगा सकते हैं। उसके बाद आपका आईडी प्रूफ जो भी होता है जो कि सरकार द्वारा मान्य होना चाहिए, आधार कार्ड हो गया, पासपोर्ट हो गया, वोटर आईडी हो गया या ड्राइविंग लाइसेंस, इनमें से कोई भी एक आप लगा सकते हैं। और दोस्तों अगर आपके पास में कोई भी अनुभव है तो आप अनुभव का सर्टिफिकेट यानी कि एक्सपीरियंस का जो भी सर्टिफिकेट है आपका वो लगा सकते हैं आप यहाँ पर, ठीक है। पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ भी आप लगा सकते हैं। तो यहाँ पर फोटोग्राफ कितनी लगानी है, कम से कम चार फोटोग्राफ आपके पास होनी चाहिए।
एड्रेस प्रूफ आप कुछ भी दे सकते हैं, चाहे वो आपका राशन कार्ड हो, बिजली का बिल हो या फिर बैंक स्टेटमेंट हो, कुछ भी हो आप लगा सकते हैं। और बैंक अकाउंट आपको देना होगा, नंबर आपका जो भी बैंक, जिस बैंक में आपका खाता खुला है वो बैंक की डिटेल आपको देनी है, ताकि आपकी जो भी सैलरी बनती है मंथली वो आपके बैंक में ट्रांसफर कर दी जाए। तो बैंक का जो फोटोग्राफ मतलब जो पासबुक होती है उसकी फोटोकॉपी आपको देनी होगी, जिसमें आपका bank account number, IFSC code, branch की डिटेल होनी चाहिए, ठीक है। और जो भी अदर डॉक्यूमेंट्स आपके पास है वो आप लगा सकते हैं। और हाँ, आपका एज प्रूफ आपको देना है और आपका यहाँ पर जो है कास्ट सर्टिफिकेट भी आपको यहाँ पर लगाना होगा, ठीक है। तो ये सभी डॉक्यूमेंट्स आपके चाहिए। और अप्लाई करने का प्रोसेस यहाँ पर आपको बताया गया है कैसे अप्लाई करना है। यहाँ पर आपको एक लिंक मिलेगा, आपको नीचे आना है, स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर ये रहा लिंक, ठीक है। यहाँ पर क्लिक करके आपको इस ऑनलाइन फॉर्म को आज ही भर के सबमिट करना है। आवेदन शुरू हो चुके हैं, जल्द से जल्द आवेदन कीजिएगा, जल्द से जल्द नौकरी आपको मिल जाएगी, हाथों हाथ यहाँ पर नौकरी मिल रही है, ठीक है। अब एक और नई भर्ती के बारे में बात करते हैं जो कि समाज कल्याण विभाग की नई भर्ती है। तो दोस्तों सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट यानी कि समाज कल्याण विभाग की तरफ से भी आ चुकी है एक और नई भर्ती। यहाँ पर अलग अलग पदों पर भर्ती है, clerk, assistant teacher, nurses, librarian, supervisor, computer operator, case worker और यहाँ पर है हेल्पर, सिक्योरिटी गार्ड, ड्राइवर, अलग अलग पद हैं। आवेदन आप सभी से ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। मल्टीपल जॉब है, ऑल इंडिया की भर्ती है। उम्र सीमा जो है अठारह से पैंतालीस साल रखी गई है और आयु सीमा में छूट है। चयन प्रक्रिया में केवल आपका इंटरव्यू होगा, आपकी कोई भी परीक्षा नहीं होगी। सैलरी बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ रुपये महीना है। आवेदन शुल्क बिल्कुल फ्री है। योग्यता की बात की जाए तो आठवीं, दसवीं, बारहवीं और स्नातक पास सभी अभ्यर्थी जो हैं आवेदन कर सकते हैं। और आवेदन जो है अठारह अक्टूबर तक चलेंगे। ये रहा लिंक, यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। एक और नई भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। अगर आप एयरपोर्ट में नौकरी पाना चाहते हैं, अगर आप भी एयरपोर्ट में नौकरी करना चाहती हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं इंडिगो एयरलाइंस की तरफ से, ठीक है। तो यहाँ पर एयरपोर्ट में भर्ती आ चुकी है। इंडिगो एयरलाइंस में अलग अलग पदों पर भर्ती है। कैबिन क्रू की भर्ती है, है ना, एयर होस्टेस की भर्ती जैसे कहते हैं, और फाइनेंस कंसल्टेंट की भर्ती है, एग्जीक्यूटिव की है और ऑफिसर्स की है, एग्जीक्यूटिव की है, कस्टमर सर्विस ऑफिसर की है, रेप में है, ग्राउंड स्टाफ की भी भर्ती है, सीनियर एग्जीक्यूटिव की भर्ती भी है, फ्लाइट डिस्पैचर की है, असिस्टेंट की है, कंसल्टेंट की है। आपने देखा कि काफ़ी सारे अलग अलग पदों पर भर्ती निकाली गई है। आवेदन आप सभी से ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। ऑल इंडिया की भर्ती है और चयन प्रक्रिया में सिर्फ आपका इंटरव्यू होगा, आपकी एग्जाम नहीं होगी और ग्रुप डिस्कशन आपका रहेगा, ठीक है। सैलरी आपको यहाँ पर कम से कम मान के चलिए पैंतालीस हज़ार रुपये महीना आपको मिल रही है और बढ़ते हुए क्रम में आपको सैलरी मिलेगी। फ्रेशर भी अप्लाई कर सकते हैं, बिना अनुभव के भी आप अप्लाई कर सकते हैं। जॉब लोकेशन ऑल इंडिया की है। उम्र सीमा जो है कम से कम अठारह साल है। आयु सीमा में छूट भी है और अधिकतम जो है नो लिमिट है, ठीक है। आवेदन शुल्क बिल्कुल फ्री है सभी के लिए और योग्यता में कक्षा दसवीं, बारहवीं और ग्रेजुएट स्नातक पास अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। आवेदन शुरू हो चुके हैं। ये रहा लिंक, यहाँ से आपको अप्लाई करना है। आप सीधा नए पेज पर आ जाएंगे और यहाँ पर आकर के आप जो हैं अलग-अलग पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं। काफ़ी सारी भर्तियां हैं, एक एक करके आप जानकारी ले सकते हैं। यहाँ पर अप्लाई करने का बटन है, यहाँ पर क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हैं। तो पूरी जानकारी आप ले लीजिएगा और यहाँ पर आपको क्रिएट एन अकाउंट पर क्लिक करना है, नया अकाउंट बनाना है और इस ऑनलाइन फॉर्म को आज ही भर के सबमिट करना है, ठीक है। अप्लाई कीजिएगा।
अब दोस्तों बात करते हैं एक और नई भर्ती की जो कि एलआईसी की भर्ती है। अगर आप भी भारतीय जीवन बीमा निगम यानी कि एलआईसी में नौकरी पाना चाहते हैं तो इस भर्ती के लिए आज ही आवेदन कीजिएगा। आवेदन शुरू हो चुके हैं। तो life insurance corporation of India LIC India में आ चुकी है इंश्योरेंस एडवाइजर की नई भर्ती, जिसके आवेदन आप सभी से ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। सैलरी पंद्रह हज़ार से पचास हज़ार रुपये महीना है। चयन प्रक्रिया में सिर्फ आपका इंटरव्यू होगा। उम्र सीमा जो है अठारह से साठ साल रखी गई है और आवेदन शुल्क जो है बिल्कुल फ्री है। योग्यता में दसवीं, बारहवीं और स्नातक पास आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पर आवेदन कैसे करना है सारी जानकारी है। आठ अक्टूबर तक आप आवेदन कर सकते हैं। ये रहा लिंक, ठीक है, यहाँ से आपको अप्लाई करना होगा। अप्लाई करने का लिंक भी आपको यहाँ पर दिया गया है, यहाँ से आप क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। तो ये रहा लिंक, यहाँ से आपको अप्लाई करने का बटन मिल जाएगा, क्लिक कर दीजिएगा और आप यहाँ पर अकाउंट बना करके सबमिट कर दीजिएगा, ठीक है, अप्लाई कीजिएगा। अब एक और नई भर्ती के बारे में बात करते हैं जो कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट यानी कि आयकर विभाग की तरफ से निकाली गई है। दोस्तों इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में जो भर्ती आई है वो है कैंटीन अटेंडेंट की भर्ती, ऑल इंडिया की भर्ती है। आवेदन ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं, पच्चीस पद हैं। चयन प्रक्रिया में लिखित परीक्षा है और सैलरी अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये महीना है। उम्र सीमा जो है अठारह से पच्चीस साल रखी गई है। आयु सीमा में छूट है। वहीं आवेदन शुल्क बिल्कुल फ्री है। योग्यता में कक्षा दसवीं पास अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं और आवेदन जो है आठ सितंबर से बाईस सितंबर तक चलेंगे, ठीक है। यह रहा लिंक अप्लाई करने का नोटिफिकेशन के साथ। अधिक जानकारी के लिए सूचना को ध्यान से पढ़िएगा और कोई भी सवाल है तो कमेंट कीजिएगा और चैनल पर विजिट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।